हेलो दोस्तों, नमस्ते, मैं रणवीर सिंह और आप सभी का फिर से एक बार A to Z online Gyan YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखकर पता लगा ही लिया होगा कि यह टॉपिक किस बारे में होने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपने भी eshram card बनवाया है और आपने अभी तक eshram card को निकलवाया नहीं है, या आपने निकलवाया था और आप eshram card आपका जो कि गुम हो गया है, खो गया है या कहीं आपने रख दिया है, तो आप दोबारा से eshram card को निकलवाना चाहते हैं या अपने आप स्वयं मोबाइल से घर बैठे निकालना चाहते हैं, तो आप किस प्रकार से अपने eshram card को दोबारा से download करवाएंगे। तो दोस्तों, लगातार इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। हम आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस देने वाले हैं और जो कि आप किस प्रकार से अपना eshram card download कर पाएंगे दोबारा से, यानी किस प्रकार से आप eshram card को दोबारा से निकाल पाएंगे अपने मोबाइल से ही घर बैठे। तो दोस्तों, अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे आप पहली बार आए तो चैनल को एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के नॉलेजफुल वीडियो हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, eshram card को download करने के लिए यानी eshram card को निकालने के लिए पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप की स्क्रीन को ओपन करेंगे। तो आप यहाँ गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। इस बार आपको यहाँ पे जैसा कि टाइप करना है सर्च बार में eshram card, इतना ही आपको टाइप कर लेना है। जैसे ही आप eshram card टाइप करेंगे और इंटर करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इस प्रकार से आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा eshramcard dot G O V dot in. यहाँ पे eshram card होम पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे eshram card यानी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको तीन बॉक्स नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पे पहले ही वाले बॉक्स में यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा रजिस्टर ऑन eshram. तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे नज़र आ रहा होगा ऑलरेडी रजिस्टर्ड और एक आपको अपडेट का ऑप्शन से नज़र आ रहा होगा। इस अपडेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अगर अपना यू एन नंबर मालूम है पहले से तो आपको यहाँ पे अपना यू एन नंबर जो कि इंटर करना है, जो भी आपका श्रम कार्ड नंबर है यहाँ पे इंटर करेंगे और यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इस ये जो कैप्चा नज़र आ रहा है इस बॉक्स में टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शंस पे जो कि क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उसको सबमिट करके आप निकाल सकते हैं यानी download कर सकते हैं। लेकिन आपको eshram card यानी यूएन कार्ड नंबर मालूम नहीं है, पता नहीं है, आपने कभी निकलवाया ही नहीं या आपका खो गया, तो आप किस प्रकार से aadhar number से download कर पाएंगे। तो उसको उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है।
जैसे दोस्तों आप यहाँ पे कर्सर को ले जाएंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन से नज़र आ जाएंगे। आपको पहले ही वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपडेट प्रोफाइल, आपको अपडेट प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि आप अपने रजिस्टर्ड mobile नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे, यानी जो भी आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उसको आप इस बॉक्स में फिल कर देंगे। तो दोस्तों आप इस बॉक्स में अपने जो भी आपका रजिस्टर्ड आधार से मोबाइल नंबर है आपको इस बॉक्स में फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स में फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको aadhar number अपना यहाँ पे फिल करना है। जो भी आपका बारह डिजिट यानी बारह अंकों का aadhar number है इस बॉक्स में फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ फिंगरप्रिंट पे आपको यहाँ पे ओटीपी वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों आप यहाँ पे ओटीपी को सेंड करके download करने वाले हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स में फिल कर देना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी फिर भेजा जाएगा, जो कि आधार ऑथेंटिकेशन के लिए। दोस्तों ये ओटीपी उसी मोबाइल नंबर पे जाएगी जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। तो दोस्तों वो ओटीपी आपको यहाँ पे इंटर कर लेना है। दोस्तों ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ वैलिडेट वाले ऑप्शंस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप वैलिडेट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, यानी अब आप यहाँ से ही अपना shram card download कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको update ई के वाई सी इंफॉर्मेशन वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो स्टेप खुलकर आ जाएंगे। यहाँ पे पहला है अपडेट प्रोफाइल और दूसरा वाला ऑप्शन है download यूएन कार्ड यानी download eshram card. तो दोस्तों हमें यहाँ प्रोफाइल को अपडेट नहीं करना है, हमें आज जो कि यूएन कार्ड download करना है। तो यहाँ पे हम download यूएन कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो कि यूएन कार्ड यानी eshram card download हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे इसी प्रकार से ईजिली तरीके से आप अपने shram card को download कर पाएंगे। यहाँ एक आपको बटन मिलता है download यूएन कार्ड, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी यूएन कार्ड यानी shram card है वो नीचे download हो जाएगा। अगर आप दोस्तों mobile se download कर रहे हैं तो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा और आप किसी भी जनसेवा केंद्र पर जाकर उसे निकलवा सकते हैं। अगर आप खुद एक csc जनसेवा केंद्र संचालक हैं तो इस प्रकार से आप download करके shram card कस्टमर को दे सकते हैं। तो दोस्तों इस जानकारी से आप लोगों को थोड़ा बहुत भी कुछ सीखने को मिला है तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार की ऑनलाइन संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए टाइम टू टाइम इस चैनल पर लाते रहते हैं।
अगर दोस्तों ऑनलाइन संबंधित किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं तो मैं दोस्तों आपको उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा।